फार्मेसी के कोर्स में लोगों की यह धारणा बन गई है कि यह कोर्स सिर्फ मेडिकल स्टोर खोलने के लिए ही बनाया गया है, लेकिन अगर सही से इन फार्मासिस्ट के नियमों का पालन हो, यानी कि फार्मेसी का जो एक्ट है उसके अनुसार और हॉस्पिटल एक्ट के अनुसार, अगर हॉस्पिटल में जितने फार्मासिस्ट की ज़रूरत हो उसके अनुसार अगर वहाँ पर फार्मासिस्ट की बहाली होती है तो भारत का कोई भी फार्मासिस्ट बेरोजगार नहीं होगा। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फार्मेसी एक्ट और हॉस्पिटल एक्ट के तहत किसी हॉस्पिटल में बेड के अनुसार कितने फार्मासिस्ट की ज़रूरत पड़ती है और अगर 100 बेड का हॉस्पिटल है तो वहाँ पर कितने फार्मासिस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि अगर कोई हॉस्पिटल नियमों के अनुसार फार्मासिस्ट की बहाली नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना चाहिए जिससे कि वह मज-, हॉस्पिटल मजबूर हो जाए अपने हॉस्पिटल में फार्मासिस्ट की बहाली करने के लिए। पूरे देश में फार्मासिस्ट के हितों की रक्षा करने वाली संस्था इंडियन फार्मासिस्ट एसोसिएशन के सदस्य यह मानते हैं कि पूरे देश में सभी प्राइवेट हॉस्पिटल में फार्मेसी की जांच होनी चाहिए, जहां 20% हॉस्पिटल में भी फार्मासिस्ट मिलेंगे। हॉस्पिटल में 80% फार्मेसी बिना फार्मासिस्ट के छोटे-छोटे लड़कों के हाथ में दिया हुआ है, बस भगवान भरोसे चल रहा है। नियम के अनुसार 100 बेड वाले हॉस्पिटल में मिनिमम 5 फार्मासिस्ट होने अनिवार्य है, लेकिन भारत सरकार की अनदेखी और स्टेट गवर्नमेंट की अनदेखी के चलते और साथ ही साथ जो इसके जिम्मेदार ऑफिसर है उनकी अनदेखी के चलते और मंत्रियों की लापरवाही के चलते हॉस्पिटल में फार्मासिस्ट ही नहीं मिलते। तो सरकार से निवेदन है कि उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए और बिना फार्मासिस्ट के चल रहे या किराए के लाइसेंस पे चल रहे फार्मासिस्ट फार्मेसी पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए, जिससे मरीज की जान के साथ खिलवाड़ ना हो सके और फार्मासिस्ट को उसका अधिकार पूर्ण रूप से मिल सके। चूंकि ये शिकायत इंडियन फार्मासिस्ट एसोसिएशन की तरफ से राजस्थान गवर्नमेंट को की गई थी, तो उस शिकायत के करते ही राजस्थान सर, सरकार हरकत में आई और उन्होंने जांच के आदेश दिए और देखिए फिर जांच में क्या सामने आया। यह राजस्थान गवर्नमेंट यानी राजस्थान की सरकार का आधिकारिक ट्विटर हैंडल है, जिसमें ये लिखते हैं कि जयपुर के मानसरोवर स्थित एचसीजी हॉस्पिटल नारकोटिक्स की दवाइयों के क्रय विक्रय से संबंधित जांच की गई। औषधि नियंत्रक श्री राजराम शर्मा के नेतृत्व में जांच में अस्पताल की 24 घंटे चलने वाली फार्मेसी में एक भी फार्मासिस्ट उपलब्ध नहीं पाया गया। और साथ ही नीचे लिखा है राजस्थान सतर्क है। तो ये एक एग्जाम्पल है कि आपके एक छोटे से प्रयास से परिवर्तन हो सकता है। वो शायर, एक शायर ने ठीक ही कहा है कि कौन कहता है कि आसमान में सुराग नहीं हो सकता, बस तबीयत से एक पत्थर उछालो। यानी कि आप अगर पूरी ताकत के साथ सही तरीके से संविधान के नियमों से रहते हुए मर्यादित भाषा का प्रयोग करते हुए किसी मुद्दे को उठाते हैं तो सरकार भी उस मुद्दे पर अपनी एक्शन लेने के लिए मजबूर हो जाती है। अगर इसी तरह की जांच पूरे भारतवर्ष में की जाए तो प्राइवेट और निजी जो भी सरकारी हॉस्पिटल है उन्हें फार्मासिस्ट रखने की मजबूरी आन पड़ेगी और कोई भी फार्मासिस्ट बेरोजगार कोई भी फार्मासिस्ट बेरोजगार नहीं होगा। इस वीडियो से संबंधित अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में यह भी बताएं कि अगले किस टॉपिक पे वीडियो बनानी चाहिए ताकि हमारी टीम वीडियो बनाने के लिए अपना कार्य कर सके। लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.